सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं Monday Night Raw की वियर्शिप के साथ में Voice of Wrestling के वाइस ओर वाले एपिसोड में और पिछले अपते की जो वियर्शिप थी उससे इस अपते की वियर्शिप जो थोड़ी सी बढ़ गई है लास्ट विक वियर्शिप थी 1.611 वियर्शिप थोड़ इससे भी काफी जादा होनी चीजी थी Monday Night Raw की वियर्शिप ऐसा मुझे लगता है लेकिन अब खेर वियर्शिप तो कम यहां तो इसके बार में क्या कर सकते हैं मतलब हील वाले साइड है तो आपको पता यह एसी चीज़े टीव पर करवाना वाइड करती है तो Monday Night Raw के और फेर जाने के बाद जब कैमराज नहीं रोल हो रहे थे उस टाइम पर डेविन प्रीस और सेथ रॉल इसने हैंड शेक किया और इवन क्रावड का वे इस पुझे रिस्पॉन से वह काफी अच्छा आता है यह बात तो वैसे डेविन प्रीस्ट काफी ज़्यादा प इंडिया वाले फैन्स को काफे खुश कर सकती है अब परसनली मैं क्या सोचना हो वीर महान के बारे में आपको थोड़ी दिल में बताऊंगा लेकिन क्या डबल अबली का सोचना है वह बहुत जादा मैटर करता है आपे मेरा कुछ करता नहीं क्योंकि डबल अबली इस तरीक क्योंकि कोई एंड नहीं था उसका तो सही हो या अच्छा होना तो दूर की बात है लेकिन फिलाल आप दुबारा से वीर महान और सांगा और पूरी इंडू शेयर जो आ रही है तो इस वेसे डबल बली इनको काफी बिग फ्यूचर इनका देखती है परसनली मेरा क्या ओप वीर महान की जो पूरा लोका और परसनलेटी है वो भी उनके करेक्टर के हिसाब से काफी अच्छी लगती है और जो उनकी इंडिंग स्किल है उस साइज के साथ जो कहरी करते हैं वो भी काफी इंप्रेसिव है तो एक काफी ऑविस सा है यह डबल डॉली को भी ऐसे मानना ल होंगे अब भी तो आपको पता है अपने हाथ में वो टाइटेनियम कास्ट लेके घूम रहे हैं लेकिन मनी इन दा बैंक में जाने का मतलब यह नहीं है कि वो कोई मैच रसल करने वाले हैं अभी इसके बार में ना इतनी ऐसे कोई क्लैरेटी नी वाला आप लोग त्वीट मचाते हैं लेकिन फिलाल मैच होने के चांस मनी दा बैंक में तो कोडी रोड्स के नहीं है और वह काफी ऑव्वेस भी है क्योंकि अगर कोडी रोड्स के हाथ की हालात देखे जाए इस समय तो वह हाथ में जब कास्ट लगे घूमरे तो ऐसे में मैच करवा दिया तो फिर उ असड़ होगी हाला कि मैच एक्पेक्टेड नहीं है फिर भी कोडी रोड्स और ब्रॉकले इसना का एट मनी दा बैंक प्रीमिम लाइव इवेंट मंडे नाइट रॉक का जो एपिसोड था उसमें बैक स्टेज इस बार विंस मिक्मैन थे जी हां बल्कुल साइज उन आप ल सोचल मीडिया पर कहा रहा हूं मैं ऐसे हो गया था कि अब तो कोई भसर मचने वाली है लेकिन कुछ ऐसा खास नहीं था क्योंकि पास हुई थी मंडे नाइट रो इस वज़े से विंस मिक्मैन वहां पर आ गए और बाकी चीज़े जो उनको कंट्रोल करनी रहती है वो कॉल रेंडी ओटन काफे टाइम के लिए जो एक्शन से बाहर रहेंगे भी तीव में आप लोग उनको एक्सपेक नहीं कर सकते हैं लेकिन डेफिनिटली रेंडी ओटन की एक रिटर्न डेट जरूर है इस साल में यानि इस साल के अंदर अंदर जो रेंडी ओटन है वो वापस आ रेंडी ओटन के रिटर्न डेट जरूर और वह इस कैलेंडर येर में हो सकती है तो हम पॉजिटिव वे में इसको लेके चलेंगे तो अच्छा है यह क्योंकि अगर यह सोचें कि एक दो महिने में आ जाए और फिर अगर आप यह सोचें कि साल के एंड में फिर मजा नहीं आ कि उनको नेक फ्यूजिन वाली सर्जिरी से गुजनना पड़ा और ब्राउन सुमिन जिस तरीके से बात कर रहे थे मैंने आप से एक आता कि ऐसा लग रहा है कि इतना कोई सीरियस मैटर नहीं है इसका मतलब यह नहीं है कि उनकी रिकवरी में टाइम नहीं लगेगा उनकी र बार फिट होके आया जाए वापस तो फिर अपना करियर वैसी कर सकते हैं और वैसे भी मुझे ऐसे लगता है इस चीज को जरूरत थी क्योंकि अप शाद हो सकता है थोड़ा जो वर्काउट है वो ब्रॉन सुमें ना करें और ना करेंगे थोड़ा साइस गें कर लेंगे और लौट एक गाप है मंडे नाट रॉ में मैच करने का वो वी साल 10 मेने और 14 दिन का है और अलड़ी इस टाइम से आगे निकल चुके हैं ब्रॉक लेस्नर तो अगर मंडे नाट रॉ में अपना करियर खतम करने से पहले करियर एंड होने से पहले कभी भी भी ब्रॉक लेसन तो सोच रहो यह तो बड़ा अजीब है कि ब्रॉक लेस्टनर लगातार आते हुए अब डिनाइटरों में और इसके बावजी दोने कंपीट नहीं किया खैर यह कह सकते हैं अगली स्टोरी बैकल इंच से रिलेटेड है और मुझे ऐसा लग रहा भाई कंफर्म है यह तो कि बै सब्सक्राइब करते हैं यह बड़ा सूपरस्टार है इसने यह नहीं किया चलो इसको यह दे देते हैं ताकि जो चीज़ें वह भी थोड़ी रेलिवेंट लगया और हम डबल लबी इस चीज़ को पुरा मैक्सिमाइज कर सके तो मुझे ऐसी पता नहीं क्यों अंदर से फेल चलो बंदे ने चैलेंज कर दे कि मैं देख लूँगा तुझे लेकिन टीवी प्रोग्रामिंग का यह पार्ट था तो यह बड़ा वीर्ड लगा मुझे और उन्होंने यह नहीं कहा कि वह आ रहे हैं ब्रॉन ब्रेकर सेथ रॉलिंस के पास चैंपेंशिप लेने के लिए ब क्या पता है नेक्स्टी के शोवर भी कंपीट कर वादे व्यस्ट रॉलिंस के बारे में अपडेट यह कि मनीन दा बैंक के अंदर जो उनका अपॉन्ट होने वाला है वह फिन बैलर है यह चीज़ हमने मंडे नाय ड्रॉप पर भी टीज होती भी देखी थी जब फिन बैलर बिल्कुर शो के क्लोजिंग मुमेंट में आ गए थे सेथ रॉलिंस के पास में तो सेथ रॉलिंस इस तरीके सबना जो अगला टाटल डिफेंस है वो कर सकते हैं वैसे हमने असलिए खाड़ा पॉड़कास और यूट्यूब पर पूरी डीटेल वीडियो बनाई है इसके बा यहां से सोलो सिकोवा यह तो पत्ते कट चुकें अब जे उसो यहां पर रहते हैं अब क्या जे उसो के बार में यह कह रहें कि ब्लड लाइन का पार्ट है यह पिर नेक्स नमबर जे उसो का लगने वाला है जिस तरीके से आगए चीज़े चल दिये बात यहां पर ऐसी ने इस बात को रिवील कि हैं वह पैसे कितने कमाँ थे डियुल व्ली के साथ में जो कि हाईस्ट पेड वाले रैफ्री मिस मिसं से रहें कुंकि इतने टाइम उन्होंने काम किया हूँ तो इस अपनी सैलरी बताए वह थी 202 के डॉलर के आसपास और अगर आप इसे इंडियन इंटरनली अपना जो money in the bank का match है उसको official कर दिया है सिर्फ टेलिवेजन पर इसको बताने की बारी है और वो है रोमन रेंज सें सोलो सिकोवा वर्सिस जिमी एंड जे उसो के बीच में और गाइस प्लैन यह भी है कि लंडन में जो money in the bank होने वाला यही होगा शो का main event अब इसके बार में मनीद बैंक के बार में एक और चीज़ अगर में आपको बता सकता हूं तो वह यह है कि शायद पॉसिवरी women's ladder match को शो के opening में डाल सकती है तो यह update है और अब इससे तो हमको यह पता चल गया कि bloodline का जो smackdown में एंगल होने वाला है उसमें बहुत जादा पंगेबाजी होने वाली और फंगेबाजी फिर लीड करेगी स्टैक टीम मैच की तरफ इसका मतलब कि smackdown का एपिसोड है कि ऐसा शो होने वाला जिसको हम बिलकुल भी मिस नहीं कर सकते क्योंकि कि smackdown में कुछ तो धमागा कुछ तो तोड़ फोड जरूर मचाने वाले हैं रोमन रेंस क्रिकेट की बात है अगर आप लोग मिरसे ऐसी सुनना चाहते हो स्क्रिप्टिंग एडिटिंग भाई काफी टाइम लगता उन वीडियो में तो आप लोग जाके डिस्क्रिप्शन से वीडियो देख सकते हो नए चैनल की